नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं BUXARKHABar. 29 दिसंबर के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। नजर डालते हैं प्रमुख सुर्खियों पर। हेडलाइंस के प्रायोजक हैं क्लॉक एंड डेकर। प्रत्येक कपड़े की खरीद पर मिल रही है छूट, पुरानी कचहरी के सामने एलनसोली के ऊपर। NEET biology in Buxar coaching institute by Prakash sir, Babanagar की गली बाईपास रोड। नजर सुर्खियों पर। तीन प्रखंडों के प्रमुख का चुनाव संपन्न। कोविड का पहला केस आया सामने, विदेश से लौटा है युवक। गुरुवार को बक्सर प्रखंड का संपन्न होगा चुनाव। ट्रेन की चपेट में आया गैंगमैन, साथियों ने जताया शोक। पकड़ा गया ट्रेन में तस्करी कर रहा युवक। तीसरे दिन भी बांटे गए जरूरतों जरूरतमंदों को गर्म कपड़े। उम्र सत्यापन के लिए उमड़ रही भीड़, बढ़ानी होगी तिथि। डीएम ने की बैठक, स्वास्थ्य विभाग को दिया निर्देश। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक। कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। सबसे पहले लेते हैं प्रखंड प्रमुख से जुड़ी हुई जानकारी। तीन प्रखंडों का चुनाव बुधवार को संपन्न हुआ। सामने की तस्वीरें नवानगर की है। यहाँ अंकित कुमार उन्नीस मत पाकर प्रमुख निर्वाचित हुए। संतोष कुमार दुबे की तस्वीर है, वे उप प्रमुख निर्वाचित हुए। वहीं केसठ में मुन्ना सिंह प्रमुख एवं मंटू कुमार उप प्रमुख निर्वाचित हुए। इटाढ़ी का चुनाव बक्सर अनुमंडल में संपन्न हुआ। यहाँ मधुकर कुमार गुप्ता बारह मत पाकर प्रमुख निर्वाचित हुए। संजय मिश्रा तेरह मत पाकर उप प्रमुख निर्वाचित हुए। सभी सदस्यों ने संयुक्त रूप से अपनी तस्वीर मीडिया के सामने खिंचवाई। दूसरी सुर्खी है, जिले में कोविड का पहला केस सामने आ गया है। बुधवार को डुमरांव के छतनवार गांव से यह मामला सामने आया। युवक हाल ही में खाड़ी देश से लौटा है। हालांकि उसके अंदर अभी कोविड के कोई लक्षण नहीं है, लेकिन एहतियातन उसे आइसोलेशन में रखकर जांच शुरू कर दी गई है।
बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, गुरुवार को बक्सर प्रखंड मुख्यालय पर प्रखंड प्रमुख का चुनाव होगा। इसको लेकर काफ़ी गहमागहमी की संभावना है। सदर प्रखंड मुख्यालय में एसडीओ की देखरेख में प्रखंड प्रमुख का चुनाव हो रहा है, यह आपको ज्ञात होगा। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, डीएम अमन समीर ने बुधवार को 15 से 18 वर्ष के छात्रों को कोविड वैक्सीन लगाए जाने को लेकर के विशेष बैठक की। उन्होंने निर्देश दिया सभी सरकारी स्कूलों में 15 से 18 वर्ष के छात्रों की सूची बनाई जाए और वहीं सेंटर लगा करके टीके दिए जाएंगे। इस मामले में सिविल सर्जन ने विस्तृत जानकारी मीडिया को दी है।
के बच्चों बच्चों को और बच्चियों को टीकाकरण का अभियान हम लोगों का तीन तारीख से तीन जनवरी से शुरू किया जाएगा। एक जनवरी से उन लोगों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा। सभी एक सौ बयालीसों पंचायत में सेकेंडरी स्कूल जहाँ जहाँ भी है वो जगह पर मुख्य सेंटर सेशन साइट डेवलप करेंगे। उसी जगह आकर के सभी बच्चे बच्चियों को वैक्सीनेशन का कार्यक्रम वहाँ पर किया जाएगा। इस तरीके से करीब 142 पंचायत में 142 सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ पर सेशन साइट रहेगा। टाउन के लिए अलग सेशन साइट रहेगा सेकेंडरी स्कूल में, और प्राइवेट वाले लोग भी अपने बच्चों का इनरोलमेंट का सूचना हम लोग को दे देंगे कि कितने बच्चे उनके यहाँ हैं। उसके बाद हम लोग रोस्टर के हिसाब से अगर 201 स्कूल में होंगे तो उनके स्कूल में भेज करके हम लोग उस जगह पर उनके बच्चों को, बच्चियों को वैक्सीनेशन का कार्यक्रम कर लेंगे।
बुलेटिन की पांचवी सुर्खी रेलवे से जुड़ी हुई है। रेलवे में कार्य करने वाले ट्रैकमैन निशान कुमार की बीती रात मंगलवार को रात साढ़े बारह बजे के लगभग दुखद मृत्यु हो गई। वे ट्रेन की चपेट में आ गए। यह हादसा उनके साथ गहमर के समीप हुआ। वे बिहिया के रहने वाले हैं। रेलवे कर्मचारी यूनियन के लोगों ने आज बुधवार की शाम बक्सर स्टेशन पर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए। इस संबंध में उनका परिचय और जानकारी रेलवे के कर्मचारी नेता ने मीडिया को दी।
ये एक्चुअली रात में वे ड्यूटी कर रहे थे। ड्यूटी के दरमियान चूँकि पेट्रोल मैन की ड्यूटी की कराई जाती है, ये साथी दो थे साथ में, लेकिन अकस्मात गाड़ी की स्पीड ज़्यादा थी, गाड़ी के झटके से ये मृत पाए गए।
जी जी। जी।
और ये घटना लगभग बारह बजकर पचास मिनट की है रात में।
ये कहाँ पे हुआ? ये कहाँ हुआ था, क्या नाम था इनका?
गाँव गहमर गहमर।
ये परिचय क्या है इनका नाम उम?
इनका नाम निशान यादव है। ये हमारे ट्रैकमैन साथी हैं, रहने वाले बिहिया के पास के।
ये कहाँ के रहने वाले हैं? ठीक।
बिहार में शराब बेचना, पीना, रखना सब अपराध है। आप इस जिस तसले तमाड़ी को देख रहे हैं, बीते दिन मंगलवार को डुमराव थाने की पुलिस ने वार्ड नंबर 11 से जब्त किया। इस मामले में एक युवक को भी गिरफ्तार किया गया है जो बंझू डेरा का रहने वाला है, लेकिन डुमराव शहर में स्थित एक घर में रह करके वह देसी शराब बनाता था। उसकी एक गाड़ी और 40 लीटर शराब भी जब्त की गई है। वहीं रेल पुलिस ने बुधवार को यूपी की तरफ से पिट्ठू बैग में लेकर बियर एवं केन में बंद शराब की बोतलें लेकर जा रहे आरा के रहने वाले चुनमुन कुमार, जो चरपोखरी के निवासी हैं, उन्हें गिरफ्तार किया। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, तीसरे दिन भी अखुआ के लोगों ने ज्योति चौक के समीप असहाय कमजोर वर्ग के लोगों के बीच गर्म कपड़े का वितरण किया। आपको हम बता दें, यह कार्यक्रम तीन दिनों तक चला। आज इस उनतीस अक्टूबर दिसंबर को इसका समापन था। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, वृद्धा पेंशन पाने वाले लोगों की उम्र का सत्यापन हो रहा है, वे जीवित हैं या नहीं, उनके जीवन प्रमाणीकरण का सत्यापन ऑनलाइन हो रहा है, जिसके लिए प्रखंड मुख्यालय पर भारी भीड़ जमा हो रही है। यह तस्वीरें डुमरांव प्रखंड मुख्यालय की थी। अभी जो आप दृश्य देख रहे हैं यह राजपुर प्रखंड मुख्यालय का है। हालांकि सेवा केंद्रों पर भी पाँच रुपये शुल्क के साथ ऑनलाइन सत्यापन की सुविधा उपलब्ध है, लेकिन आमजन जो गरीब है, कमज़ोर वर्ग के हैं, वे सरकारी सुविधा का ही लाभ लेने के लिए प्रखंड मुख्यालय पहुंच जाते हैं। आप इस लंबी कतार को देख लीजिए, साथ ही यह जान लीजिए जिले भर में करीब साठ हज़ार ऐसे लोग हैं जिनकी जिनके जीवित होने का सत्यापन कार्य अभी तक नहीं हुआ है। इस सिलसिले में एक बुजुर्ग से जब बातें हुई तो उनकी परेशानियां सुन लोग हैरान रह गए।
का करे आइल बनी चाचा?
आइल बानी बूढ़ा पेंशन के भरा ताटे मुआला लोग के सिक्का उक्का देखावे के इहे न बा।
अच्छा माने हाँ हाँ जीवित प्रमाण पत्र।
जियला के जीवित प्रमाण पत्र।
कहाँ मकान पड़ी?
मकान तो पड़ी हमार परसदा।
परसदा से आए हैं।
हाँ।
अच्छा कब से आए हैं?
आगु नहीं साढ़े आठे बजे हम तो गाड़ी से जतनी।
अच्छा वहाँ पे C S C S P पे नहीं हो रहा है C S C S C पे?
सी एस पी पर सर वहाँ होत ना तो यो जैती जा।
अच्छा कितना किलोमीटर है परसदा यहाँ से?
किलोमीटर हो कि हमारा भी तो पंद्रह बीस किलोमीटर कम हो। पंद्रह किलो पंद्रह।
बुलेटिन की नौवीं सुर्खी है, डुमरांव प्रखंड कार्यालय में बुधवार को अरियांव, नंदन, सोवा तीन पंचायत के प्रतिनिधियों को शपथ दिलाई गई। इस दौरान नंदन पंचायत के उप मुखिया का चुनाव लॉटरी के माध्यम से हुआ। हालांकि कमलेश कुमार की किस्मत साथ थी, वे उप मुखिया निर्वाचित किए गए। वहीं राजपुर प्रखंड मुख्यालय में भी शपथ ग्रहण का कार्य हुआ। यहाँ हेठुआ, सिकठी, हरपुर तीन पंचायत के प्रतिनिधियों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई गई। वहीं हेठुआ के उप मुखिया एवं उप सरपंच का चुनाव लॉटरी के माध्यम से हुआ। वहीं एक अन्य पंचायत में भी लॉटरी के माध्यम से चुनाव कराए जाने की बात कही गई है। यह जानकारी हमारे स्थानीय प्रतिनिधियों ने उपलब्ध कराई है। आज की बुलेटिन में बस इतना ही। आप देख रहे हैं BUXARKHABar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।